हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का online study zone में। आज हम इस video में बात करने वाले हैं बिहार एसएससी के लिए science का 25 एमसीक्यू, जिसका सेट नंबर 5 है। अगर आपने इससे पहले के बाकी के चार सेट्स को नहीं देखा है, science के 25 एमसीक्यू का चार सेट, तो ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा। प्लेलिस्ट बना हुआ है, प्लेलिस्ट में सारी वीडियो आपको एक साथ मिल जाएगी, ठीक है। और इसका पीडीएफ हम टेलीग्राम पर देते हैं, तो पीडीएफ के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला प्रश्न कह रहा है कि युग्मक सन संलयन के परिणाम स्वरूप क्या बनता है। युग्मक संलयन के परिणाम स्वरूप क्या बनता है। यहाँ पे जो भी प्रश्न आप देखेंगे वो मोस्टली कहीं ना कहीं एग्जाम्स में पूछे गए हैं, ठीक है, प्रीवियस क्वेश्चन ही अलग अलग एग्जाम्स में। तो यहाँ पे ध्यान रखिए, सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, द्विगुणित युग्मनज कहते हैं, ऑप्शन बी को टिक करेंगे, बी करेक्ट होगा। उसके बाद सेकेंड क्वेश्चन हमारा बनता है कि ज्ञात सबसे छोटा प्रोकैरियोटिक जीव कौन सा है। ज्ञात सबसे छोटा प्रोकैरियोटिक जीव कौन सा है। तो छोटा सबसे ज्ञात प्रोकैरियोटिक जीव माइकोप्लाज्म होगा। माइकोप्लाज्म यहाँ पे बिल्कुल सही आंसर होगा। इस प्रश्न को हम लोग थोड़ा सा इस तरह से भी कहते हैं कि सबसे छोटा जीव जो स्वयं प्रजनन करने में सक्षम होता है वो आपका माइकोप्लाज्म ही होता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा option B. Question number third है कि न्यूरॉन क्या होता है। न्यूरॉन क्या होता है? तो सभी को पता है कि न्यूरॉन जो है तंत्रिका तंत्र की आधारभूत इकाई मानी जाती है। तो तंत्रिका तंत्र की आधारभूत इकाई यहाँ पे ऑप्शन हम डी में देख रहे हैं। तो न्यूरॉन क्या होता है? तंत्रिका तंत्र की इकाई होती है। क्वेश्चन नंबर फोर है कि प्रतिरोध का व्युत्क्रम चालकता होता है। प्रतिरोध का व्युत्क्रम चालकता होता है। यदि प्रतिरोध की इकाई जो है, यूनिट है, ओम है, तो बताइए कि चालकता की यूनिट क्या होगी। जब उसका ये आ, क्या होता है यहाँ पे इन्वर्स है, तो हम यहाँ पे कहेंगे कि ओम का भी इन्वर्स हो जाएगा, यानी राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ठीक है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब है। उसके बाद अगला प्रश्न है कि सेकेंडों का लोलक वह लोलक है जिसका समय अवधि कितना होता है। सेकेंडों का लोलक वह लोलक है यानी कि पेंडुलम है जिसका समय अवधि कितना होता है। ये प्रश्न बहुत बार पूछा गया है। इसका सेकेंड अगर हम बात करें तो ये दो सेकेंड, ठीक है, समय अवधि दो सेकेंड, ऑप्शन डी बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित युगों में से कौन सही सुमेलित है। बताइए कि कौन सही सुमेलित है। कार्डियोलॉजी की बात करें तो कार्डियोलॉजी का संबंध हृदय से होता है, तो ये तो पॉइंट आपका गलत है। गैस्ट्रोएंटरोलॉजी की बात करें तो इसका संबंध किससे होगा? पाचन तंत्र से, ठीक है, ये आपका गलत होगा, यहाँ पे आपका पाचन तंत्र होना चाहिए था, पाचन तंत्र। उसके बाद अगर हम देखें यूरोलॉजी, तो यूरोलॉजी का संबंध यहाँ पे आ, ये गलत है क्योंकि इसका संबंध मूत्र विज्ञान से होगा, ये भी बिल्कुल गलत हो गया। तो हमारा राइट आंसर यहाँ पे न्यूरोलॉजी होगा क्योंकि न्यूरोलॉजी का संबंध यहाँ पे तंत्रिका तंत्र, ये बिल्कुल सही तरीके से मैच कर रहा है, तो डी को टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करेंगे, दोस्तों के साथ शेयर करेंगे, और चैनल पे यार पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट करिए। बहुत ही करीब आ चुके हैं हम लोग, जो कि एक लाख कंप्लीट करने में, तो आप लोग अपना अपना योगदान दीजिए। अगला प्रश्न है कि जैविक जगत में होने वाले कार्य पद्धति के अध्ययन के इस ज्ञान को मशीनी जगत में गुण और उपयोग करने को क्या कहते हैं? जैविक जगत में होने वाले कार्य पद्धति के अध्ययन को, इस ज्ञान को मशीनी जगत के गुण और उपयोग करने को क्या कहते हैं? बायोनिक्स कहा जाता है। बायोनिक्स ऑप्शन ए होगा राइट आंसर, बायोनिक्स। अगला प्रश्न कि विटीकल्चर क्या होता है? विटीकल्चर जाना जाता है किस लिए? तो विटीकल्चर बहुत ही सिंपल सा है, बहुत बार पूछा गया, आपका अंगूर हो जाएगा। अंगूर के उत्पादन को विटीकल्चर कहते हैं, तो ऑप्शन बी को टिक करेंगे। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, गैलीलियो के गिरते पिंड के नियम को किस नाम से जाना जाता है? गैलीलियो के गिरते पिंड के नियम को किस नाम से जाना जाता है? तो इसे हम लोग न्यूटन का प्रथम नियम के नाम से भी जानते हैं। न्यूटन के प्रथम नियम को हम लोग जड़त्व के नियम के नाम से भी जानते हैं, तो ये भी ध्यान रखिएगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है कि ल्यूकेमिया या फिर रक्त कैंसर का लक्षण निम्न में से किसमें असामान्य वृद्धि है? ल्यूकेमिया, देखिए रक्त कैंसर को अन्य नाम ल्यूकेमिया दिया गया और ल्यूकेमिया जो होता है वो किसमें असामान्य वृद्धि होती है? तो ये डब्ल्यू बी सी, ठीक है, डब्ल्यू बी सी की असामान्य वृद्धि को ल्यूकेमिया कहा जाता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। अगला सवाल है कि विज्ञान की वह शाखा जिसमें अनुवांशिक यानी कि जेनेटिक अभियांत्रिकी के द्वारा मानव प्रजाति में सुधार किया जाता है उसको जाना जाता है। अनुवांशिकी अभियांत्रिकी के द्वारा मानव प्रजाति में सुधार लाया जाता है उसे हम लोग किस नाम से जानते हैं? यूजेनिक्स के नाम से जानते हैं, यूजेनिक्स, ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट आंसर, यूजेनिक्स। अगला सवाल, निम्नलिखित में से केवल अदिश राशि को चुनिए, केवल अदिश राशि को चुनिए। देखिए फ्रेंड्स, अगर मैं आपको बताऊं कि science के क्वेश्चंस को अगर आपको कवर करना है तो बेसिकली मेरे अकॉर्डिंग अगर आप चलोगे तो हम आपको बस यही कहेंगे कि आप डेली करो। अगर आपका science ज़्यादा वीक है तो आपको करना यह है कि आप कहीं से भी कोई भी सोर्स अगर आपको मिले, कोई बुक हो या फिर कोई ऑनलाइन स्टडी मटेरियल हो, कहीं से भी आपको करना यह है कि डेली वन पेज, वन या फिर टू पेज, जिसमें आपको बीस से पच्चीस क्वेश्चंस डेली वन लाइनर फॉर्म में अपना तैयार करना है। इससे क्या होगा कि आप अगर रेगुलर science पे टाइम देंगे तो मोस्टली क्वेश्चन जो कि आपके रिपीटेड होंगे और आपको एक कह सकते हैं कि कॉन्सेप्ट जो कि क्लियर होगा। और आपको ये करना कैसे है, तो या तो आप टॉपिक वाइज कहीं से भी टॉपिक को उठा करके आप वहाँ से क्वेश्चंस निकालना स्टार्ट कर दो, या फिर आप डायरेक्ट अगर एमसीक्यू मिल जाता है तो उसका online बनाओ, या फिर आप वन, वन जो कि वन लाइनर कह सकते हैं, अगर वन लाइनर क्वेश्चन पे आपको मिलता है तो आप उसको लिखो। लेकिन लिखना आपको ज़रूरी है क्योंकि अगर आप लिखोगे तो वो अच्छे तरीके से याद होगा। तो बीस से पच्चीस क्वेश्चन डेली यानी वन पेज आपको कवर करना है डेली।
इस तरह से करने से आपका science का एक सेपरेट नोट्स भी रेडी हो जाएगा और एक तरह से science के क्वेश्चंस का कलेक्शन भी आपके पास हो जाएगा और science में जो आपको डर लगता है या फिर science में आपको दिक्कत होती है वो दूर हो जाएगा। तो ये आप करके देखिए, 10 दिन करके देखिए, फिर आप को कितना फ़ायदा होता है आपको खुद पता चलेगा। देखिए निम्नलिखित में से केवल अदिश राशि है। अदिश राशि है, यहाँ पे क्या होगा? अदिश राशि हम किसे कहते हैं? जिसमें केवल जो कि परिणाम परिमाण होता है, दिशा नहीं होता है। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि जो कि ऊर्जा, ठीक है, ऊर्जा हम यहाँ पे कहेंगे कि एक प्रकार की अदिश राशि है क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ परिणाम होता है, इसमें कोई दिशा नहीं होता है। और इसके अंतर्गत और भी अगर हम बात करें जैसे अदिश राशि के अंतर्गत स्केलर क्वांटिटी के अंतर्गत, तो समय, चाल, द्रव्यमान, कार्य, ऊर्जा, कोण, आवेग, जो कि ये आपका हो जाएगा क्या, आयतन, ये सब इसी के अंदर, आवेग नहीं आवेश होगा, ठीक है, आवेग तो इसके अंतर्गत आ जाएगा। तो इस तरह से याद रखिए सभी चीज़ें इसमें क्या है, हाँ ऑप्शन ए को टिक करेंगे, अदिश राशि, ठीक है, तो ऑप्शन ए को टिक करके आगे बढ़ सकते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सी तरंगें ध्रुवित की जा सकती है? कौन सी तरंगें ध्रुवित की जा सकती है? तो प्रकाश तरंगें जो ध्रुवित की जा सकती हैं। प्रकाश तरंगें किस प्रकार की तरंग होती है? तो ये आपका प्रकाश एक प्रकार का अनुप्रस्थ तरंग होता है, ये भी याद रखिए क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रकाश किस प्रकार की तरंग है, अनुप्रस्थ तरंग है। प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में गुजरने पर उसकी दिशा में होने वाली परिवर्तन की घटना को क्या कहते हैं? पहली चीज़ मैं आपको बता दूं, एक चीज़ हमेशा पूछा जाता है कि जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाएगा तो उसमें क्या परिवर्तन नहीं होगा, तो उसकी आवृत्ति में परिवर्तन नहीं होगा, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, ठीक है, उसकी फ्रीक्वेंसी में कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। और इस प्रकार की जो घटना होती है उसके दिशा में होने वाले परिवर्तन को हम लोग अपवर्तन कहते हैं, यानी कि रिफ्रैक्शन कहा जाता है, रिफ्रैक्शन। तो ऑप्शन ए होगा राइट आंसर। अगला सवाल क्या बनता है कि तापगतिकी का प्रथम नियम सामान्यतः किससे संबंध मामला है? तापगतिकी का जो प्रथम नियम है वो किससे संबंधित मामला है? तो ऊर्जा के संरक्षण के नियम, ऊर्जा संरक्षण के नियम यहाँ पे राइट आंसर ऑप्शन डी को टिक करेंगे। तापगतिकी का प्रथम नियम ऊर्जा संरक्षण के नियम से संबंध रखता है। पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? पदार्थ का परमाणु सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो डी यहाँ पे क्या होगा, ऑप्शन बी, ठीक है, डाल्टन, डाल्टन को टिक करेंगे। परमाणु सिद्धांत डाल्टन ने दिया था। हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है? ठीक है, हाइड्रोजन बम तो संलयन सिद्धांत पर कार्य करता है, लेकिन परमाणु बम विखंडन पर। तो अगर आपसे पूछे कि अब यहाँ पे क्या है कि, तो हमें दो तरह के दिख रहा है, एक तो नियंत्रित और एक अनियंत्रित, यानी कि एक कंट्रोल्ड और एक अनकंट्रोल्ड। जो हाइड्रोजन बम का सिद्धांत होता है वो अनकंट्रोल्ड होता है, अनकंट्रोल्ड फ्यूजन रिएक्शन होता है, यानी कि संलयन अभिक्रिया होता है। ये बहुत बार पूछा गया, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रहेगा। अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया होती है, अनियंत्रित संलयन अभिक्रिया होती है। तो ऑप्शन डी बिल्कुल सही आंसर है। अगर आपसे मैं पूछूं कि हाइड्रोजन बम की खोज या फिर आविष्कार किसने किया था, तो आप कमेंट करके जल्दी से बता सकते हैं। अगला है कि पेट्रोल की स्फोटक जो रोधी गुणवत्ता बढ़ाने के लिए निम्न में से किसे मिलाया जाता है? पेट्रोल की स्फोटक रोधी गुणवत्ता को बढ़ाने के लिए किसको मिलाया जाता है? तो इसमें हम लोग टेट्रा इथाइल लेड को मिलाते हैं। टेट्रा इथाइल लेड यहाँ पे करेक्ट होगा, option B, tetra ethyl lead option B correct answer है। आगे देखिए नेक्स्ट वन है कि आवर्त सारणी के रूप में तत्वों का वर्गीकरण निम्नलिखित में से सर्वप्रथम किसने किया था? आवर्त सारणी के रूप में तत्वों का सबसे पहले आव-, जो वर्गीकरण किया गया वो मेंडलीफ ने किया था, मेंडलीफ ने किया था। और इन्होंने जब इसका वर्गीकरण किया था तो उस वक्त ज्ञात तत्वों की जो संख्या थी वो 63 थी, 63 थी। और इन्होंने परमाणु भार के आधार पर, ठीक है, परमाणु भार के आधार पर तत्वों को क्रम में सजाया था। तो ये भी याद रखिएगा। लेकिन अगर पूछे कि आधुनिक तत्वों के वर्गीकरण का जनक किसे माना जाता है तो वो मोस्ले हैं, क्योंकि इन्होंने परमाणु क्रम के अनुसार सजाया, परमाणु संख्या के आधार पर इन्होंने परमाणु क्रम के आधार पर सजाया। वायु में ध्वनि का वेग क्या होता है? वायु में ध्वनि का वेग क्या होता है? तो ध्यान दीजिएगा, वायु में ध्वनि का वेग होता है तापमान की वृद्धि के साथ वृद्धि होता है, तापमान में कमी के साथ कमी होता है। यानी तापमान में अगर, सॉरी, ध्वनि का अगर हम बात कर रहे हैं तो तापमान को अगर हम बढ़ाते हैं, टेम्परेचर को इंक्रीज़ करते हैं, तो ध्वनि का जो स्पीड होगा वो भी इंक्रीज़ होगा। तो यहाँ पे अगर ऑप्शंस में देखें तो तापमान में वृद्धि के साथ घट जाती है, ये पॉइंट गलत है। तापमान में कमी के साथ बढ़ता है, ये भी गलत है। तापमान पर निर्भर नहीं करता, ये भी गलत है। तापमान में कमी के साथ घट जाते हैं, यानी कमी करेंगे तो घटेगा, वृद्धि करेंगे तो बढ़ेगा, ये आपका राइट आंसर है। लेकिन ये कंडीशन उल्टा हो जाता है प्रकाश के क्रम में, क्योंकि प्रकाश पर ताप का कोई भी प्रभाव नहीं पड़ता है, यानी कि कोई इफेक्ट नहीं पड़ता है, वो आप याद रखेंगे। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न है कि विषैले सर्प में विष जो दंत होते हैं, विष दंत जो होते हैं वो संशोधित रूप है किसका? विषैले सर्प में विष दंत संशोधित रूप है किसका? जाम्भिका का। जाम्भिका यहाँ पे करेक्ट होगा, ऑप्शन सी को टिक करेंगे, ठीक है, ऑप्शन सी। चलिए इसके बाद अगला प्रश्न क्या, एक सामान्य वयस्क मनुष्य में रक्त की कुल मात्रा कितनी होती है? एक सामान्य वयस्क मनुष्य में रक्त की कुल मात्रा कितनी होती है? तो लगभग हम यहाँ पे कहेंगे कि पाँच से छः लीटर होता है, लगभग पाँच से छः लीटर। और महिलाओं में, स्त्रियों में पुरुषों की तुलना में आधा लीटर कम होता है, ये भी याद रखिएगा, आधा लीटर कम होता है। टाइफाइड और हैजा इसके विशिष्ट लक्षण हैं। टाइफाइड और हैजा किसके विशिष्ट लक्षण हैं? तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, ये जल जनित रोग होते हैं। टाइफाइड और हैजा जल जनित रोग है और ये जीवाणु से होने वाला रोग होता है, जीवाणु से होने वाला रोग होता है। सौर ऊर्जा को एटीपी में परिवर्तित किया जाता है किसके द्वारा? सौर ऊर्जा को एटीपी में परिवर्तित किया जाता है किसके द्वारा? तो ये परिवर्तन होता है क्लोरोप्लास्ट के द्वारा। क्लोरोप्लास्ट ऑप्शन बी करेक्ट होगा, क्लोरोप्लास्ट। आज के इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन, तो उम्मीद करते हैं कि आपने वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लिया होगा। तो क्या कह रहा है कि किस पदार्थ की अभिक्रिया वे सबसे अधिक हानिकारक विकिरण पैदा करती है, यानी किस प्रकार की अभिक्रिया से सबसे अधिक हानिकारक विकिरण पैदा होता है।
तो सबसे अधिक खतरनाक होता है आपका ये संलयन अभिक्रिया, जिस पर हाइड्रोजन बम भी कार्य करता है, हाइड्रोजन बम, ठीक है। तो ये सबसे खतरनाक होता है, ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, आशा करते हैं कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आज हमारा सेट नंबर फाइव था। वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने फ्रेंड के साथ। चैनल पे पहली बार आए, सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकन को ऑल पे सेट कर लीजिए। और किसी भी प्रकार के पेड कोर्सेज के लिए आप हमारे एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया। और इसका पीडीएफ टेलीग्राम पर मिलेगा, तो पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम को ज्वाइन करके रखिए, इसका भी लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। तो बस आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.